सारनी औद्योगिक नगरी सारनी में 27 जुलाई शुक्रवार के दिन मध्य प्रदेश पावर जनरेटिंग कंपनी के डब्ल्यू टी दो नंबर प्लांट में करंट से तीन लोग झुलस गए। बताया जा रहा है कि शुक्रवार चार बजे डब्ल्यू टी दो नंबर प्लांट में ठेकेदार का कर्मचारी रामनाथ यादव निवासी लोनिया एवं आईटीआई से अप्रेंटिस ट्रेनिंग करने सतपुड़ा प्लांट आए महेंद्र पवार निवासी दमुआ, रहीम खान निवासी Betul fire fighting module normal flash on off test करते समय करंट लगने से झुलस गए, जिन्हें तत्काल मध्य प्रदेश पावर जनरेटिंग के हॉस्पिटल में लाया गया। घटना की जानकारी लगते ही सतपुड़ा प्लांट के मुख्य अभियंता के के कैलासिया व प्लांट के सभी अधिकारी एवं कर्मचारी बड़ी संख्या में कंपनी के हॉस्पिटल में पहुँचे। डॉक्टर की टीम ने उपचार कर तीनों मरीजों को भोपाल रेफर किया है। डॉक्टर का कहना है रामनाथ यादव निवासी लोनिया 40 प्रतिशत करंट से झुलस चुके हैं तथा दो ट्रेनिंग करने आए युवक की स्थिति अभी ठीक बताई जा रही है। घटना की जानकारी प्लांट के अधिकारियों के माध्यम से थाना सारनी को नहीं दी गई, इसी के चलते पुलिस की टीम घटनास्थल व हॉस्पिटल में नहीं पहुँची। सूत्रों की माने तो इतने बड़े पावर प्लांट में आईटीआई से अप्रेंटिस करने आए युवाओं के साथ ट्रेनिंग के वक्त पावर प्लांट के अधिकारी मौजूद नहीं रहते, जिसके चलते यह हादसा हुआ है। आश्चर्य की बात है, इतने बड़े पावर प्लांट में फायर फाइटिंग मॉडल टेस्ट करते समय कोई सतपुड़ा प्लांट का नियमित कर्मचारी या अधिकारी वहां मौजूद नहीं था। अगर उस वक्त वहां कोई कर्मचारी अधिकारी पावर प्लांट का मौजूद रहता तो यह हादसा नहीं होता। हॉस्पिटल आए पावर प्लांट के कर्मचारी संगठनों ने लापरवाह अधिकारी के ऊपर ठोस कार्रवाई करने की मांग की है। सारणी से दीपेश दुबे की report, S C N news India.